वेलकम बैक टो मैं चनल देखे फैन्ट्स आज हम बनाएंगे काना जी के लिए ब्यूटिफुल सा ड्रेस बिकुल सिंपल तरीके से बनने वाला और इतना घेरदार हमारी ड्रेस है काना जी की यह देखे हमने चार नमबर काना जी को यहां पे पहना के आपको दिखा रखा है स यह देखे फैन्ट्स आज की रिएस बनाएंगे हम दो कलर की उनसे और यह बेबी सॉफ्ट बूल के नाम से आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगी चलिए बनाना स्टार्ट करते है यह देखे इसमें तीन तरह के इस तरीके से धाके होते हलका हलका सरीशा होता है सबसे इसरीं सफली धेखें हमे यहां पर नॉट बनानी है इस तरह के से बनाइएंगे 2.5 mm पर करें साफ ए सटार के से बनाने,देखेंल निकालेंगे हमारी यहापे counting बन जाएंगे तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, इस, और चौविस हाँ देखिए हाँ पर चौविस चेन मना लिए चौविस चेन मनाने के बाद एक चेन हमारी क्रोशा हुप में धागा रपिटेंगे और यहाँ से तीन चेन छोड़ेंगे चौथी चेन में इस तरीके से धागा लेंगे और यह देखिए हाँ पर तीन चेन है, तीन चेन में से दो चेन निकालेंगे फिर दो चेन निकालेंगे, इससे हम डबल कुशा कहते हैं फिर इसके बाद नेक्स चेन में भी ऐसी करेंगे हम यहांसे दो चेंड निकाली, फिर से दो चेंड निकाली, फिर next chain में आसी करना है, योधिक है हमने double questions कर दिया, इसी तरीके से हमें, सभी chain, जितनी भी हमारी chain है, सभी में से एक एक बार double question लेना है, और ईारो complete करना है, योधिक हमारा कुछ इस तरीके से यहां पर protocol बन क्या जा दाती हूं इदे के फैर्स हमारी यह पूरी रों कम्प्लीट होगी है अब में देखिए नेक्स्ट रोपे क्या करना है यहां से हम तीन चेन लेंगे वह को टन करेंगे और टन करने के बाद देखिए फॉर्स चेन है इसमें तीन चेन लिए इस एक डबल कोश्या काउंट कि इसी चेन में फिर से हम एक बार डबल कोश्य देगे भी ज़ Congressman action में डालेंगे देखिए एक ही बडबल कोश्य करेंगे तो हमारा फॉर्स चेन में दो डबल कोश्या कंट होगा नेक्स चेन भी हमें डबल कोश्या करना ह। अpower वर बार है फिर हमारे देखें the transition में एक बारबल कोईशा करना है same chain में एक बार उर करनाई है ऐसे ही हमें सबी chain में से एक दो दो बारबल कोईशा करके 외로u कंप्लीट करनी है यह देखें प्रेंस हमारी यह बींडे है आप देखेंए हमने हमने जो यहां तक जो लास्ट का लैना गट्विते हैं तो वाली जो चैन होती है अक्सरे करकर पता नहीं चलती है और यहां keep यहां क spinnen अगर आप skip करएंगे तो आप से सिधी सिधी यूह फट्टी बनके नहीं आईगे इस बात का हमेंशा ध्यान parenthगे हैं का यहां सरकल यहां पर बनके तैयार हो गया है अब हमें नेक्स टो बनानी है नेक्स टो के लिए भी हमें तीन चेन लेनी है तीन चेन लेने के बाद फर्स चेन है इस पर हमने तीन चेन लिए एक डबल कोश्या काउंट हो गया इसके बाद जो नेक्स चेन है उस पर हमने एक बाद डब दबल कोश्या लेना है फिर जो नेक्स चेन आएगी उस पे हमें दो बार डबल कोश्या लेना है इस रो में हमें आसी करना है एक चेन पे एक डबल कोश्या और एक चेन पे दो डबल कोश्या इतना ऐसी करते विए हमें पूरी रो कंप्लीट करनी है तो चेले में यह रो भी कं all complete हो गई है कि यह एकवार इसके नहीं में तेयर लेकित कर लिए कि इसके बादय मैं देखें हमें पर है तीन li लें है था थी लिए एक देखिंगा नशेन पर दबल कोशय डालेंगे बार सेम चेंपर कोस्के त्इम भार से बार 一 कुशया इस रो में भी हम ऐसी करेंगे एक चैन पे से एक बाडब। कुशया लेंगे और इक चैन पे से धो बार यह पर बहुसा हुआ साम वह LOOK कर लेंनी है तो जब को इसे हमारी पेंड मारी यह एक दो और डबल कोश्या करेंगे सेम चेन में एक बार और डबल कोश्या करेंगे हमने यहां पर तीन डबल कोश्या पहली वाली चेन में करती हैं इसके बाद हमें एक चेन स्किप करनी हैं दूसरी चेन में क्रोश्या हूँ डालना है फिर हमें इसमें तीन डबल कोश्या करने हैं यह तीन डबल कोश्या हो गया फिर इसके बाद एक चेन छोड़ेंगे और दूसरी चेन में फिर से हम यहाँ पर तीन डबल कोश्या करेंगे एक डबल कोश्या हो गया यह दो डबल कोश्या हो गया और यह तीन डबल कोश्या हो गया इसी तरीके से हमें यह पूरी रो कंप्लेट करनी है एक डबल कुशा किया यह दो यह तीन इसी हमें यह पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है देगेंगे में इरों complete कर लेती हो हर दूसरी chain में हमें तीन पॉइब में वीच में एक chain को skip करके लिए कि एधि के chance हमारा इरों complete हो गया हर दूसरी retain में एम स्टार्टिंग में 3 डबिडिव्चर लें तो हमें यह पर 3 chain लेने हैं तीन chain लेने के बाद देखें 3 Double डबल कोशे की चेन है इस पे हम दो बार डबल कोश्या लेंगे पहली वाली चेन पर एक डबल कोश्या हो गया और सेंटर वाली चेन पर हमने दो डबल कोश्या लेना है अब यह जो हमारी जो तीन डबल कोश्या की जो थर्ड चेन है इसमें एक बार डबल कोश्या लेंगे तो एक बार और किया और जो तीसरी वाली चेन है इस पे हम एक बार करेंगे तो मैं देखिए तीन डबल कोश्य की चेन होगी तो पहले और लास्ट वाले पर तो एक एक बार डबल कोश्य लेंगे बीच वाले पर दो बार तो तीन के ओपर हमारे चार डबल कोश्य ऐसे आ यह दो बार किया और जो next chain है उस पर एक बार किया तो हमारा तीन के उपर ऐसे चार बनता हुआ जाएगा चलिए रोबी मैं ऐसे complete कर लेती हूं यह देकिए fans हमारी यह रोबी complete होवे हैं अब हम देखें next रोब पर क्या करना है हाँ से तीन चेन लेंगे और तीन लेने के बाद starting में देखिए यह तीन चेन है देखिए एक डबल कोशिय होगा दो डबल कोशिय होगा तीन डबल कोशिय होगा और यह चार डबल कोशिय होगा इसके बाद देखिए पाच और ये 6 ये देखिए हमारा जी तीन तीन का पेर था दो पेर हमने आपे छोड़ दिया तीन का पेर ये है और तीन का पेर ये है ये तीन पेर हमने 6 मतलब टोटल चेन छोड़ दिया 6 चोड़ने के बाद साथ भी चेन में देखिए हमने हां से डबल कोशिया लिया, फिर नेस्ट चेन में दो डबल कोशिया लिएंगे, यह दो डबल कोशिया हो गया देखिए, फिर नेस्ट चेन में एक डबल कोशिया हो लिएंगे, उससे बीच में अगली वाली चेन में दो बार डबल कोशिया लिएंगे, एक बार किया, सेम चेन में ए साथ डबल कोईशया लिया, एक एक चेन में, उसके बाद हमें क्या करना है, देखें, एक चेन में दो बार लेंगे, एक चेन में एक बार, एक चेन में दो बार, और ऐसे यहां ते करके आएंगे हम, और यहां से हम लास्ट की, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ, स यसी चोड़ देंगे और इससे जो first वाली है यहां तक हमें ऐसी करना है एक चेन पर cin तोबार하시는 क यह walipार एक चेन थे लिए यही करी कि नहीं करना है यह meno कि यहां से बीच में सभी चेनों पर हमें एक चेन पर एक चेन पर दो बार करके डबल कोश्या लिते वे यह रोग कम्प्लीट करनी है यह देखें फैंट समारा यह रोग पूरा हो गया और बस हमें देखें यहां से आप इस तरीके से धागे को कट करके निकालना है तीनों धागे क्रोश्या हुक में लेंगे यह देखें मैं इसकाल दिया था तो यहां से यह दागे इस तरीके से फैल गए है तो इसमें से एक भी धागा हमारा छूटना नहीं जीए बस हमें देखें इतलंबी सी चेन करनी है इस तरीके से धागे को कट कर देना है हमारी यह र फसाना है और यह हमें ऐसे चेन लेनी है धागे को खिस देंगे बस यहाँ पर इस तरीके से चेन बनाते वे हमें लंबी सी डोरी बना लेनी है सिंपल वर्स हमें चेन लेते वे जाना या आपके दो धागों को आपस में तीन धागे लेके इसमें आपस में चुटिया भी गुट सकते हैं जैसे हम चोटी गुटते हैं उस तरीके से भी बनाएंगे तो भी यही चेन बनके आएगी चले मैं यहापे लंबी सी चेन बना लेत यह देखिए हमारी यहां पर डोरी बन गई है बस हमें यहां से धागे को कट करके इसे निकाल देना है डोरी हमारी यहां से बन के तियार हुए धागे को थोड़ सा हमें यहां से खीचना है अब यह देखिए हमारा जो ड्रेस का घेरा देखिए यहां पर बहुत सुंदर और देके बड़के से क्रोश्या बिधाएं से क्रोश्या 향को बना हुए करोश्या यहाँ से चोट गया मेरा क्रोश्या हुच हुआ है यह हमारा कि छाईते से माइब पीन डालते है जैसे करोस्टेस हैं डालता हो तो आपको लिखाए यहां पिना कोई कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी मैं आपको दिखा देती हैं यह देख हमारे चार नमर के कानर जी है सीम ड्रेस आप 5 नमर कानर जी को भी पहना पाएंगे यह ड्रेस का घेरा देखिए हम ऐसे कानर जी को पहना देखिए इसको बनाना भी बहुत इजी है खेल सिम्पल सिर्फ हमने डबल कूशिय का की इहां पي भूंस किया हुए और बनाते ही पूरे ड्रेस एक कामारा गहरा बन गया बन गया है और जोसे सर्दी आएंगी तो काफी ड्रेसकी काफी गेरदार क्योंकी हमने यहांपर बनाई यह हमारी यहँ पर देखिए हम यहां पर श्रति इस तरीके से चाहिए तो बेक साइड में भी अट्रेस कर सकते हैं हैं अब हब болी ट्रेस पहना दिया मुझस्ट और यह देखिए बहुत ही घेरदारे हैं यह ब लकुत हुद देखिस और आप यसे इस तरीके से फ्रीव को सैड कर सकते हैं यह देखिए तो इसको देखें पनाना भी कितना आसाना आपको इससे पनाने में दिक्कत नीयुकित águaSас आप पाश्ण काणाश मध्यों कोई पाएंगे कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको यह देगे काफी मारी घेड़दार है ड्रेस और इसके साथ देखे इस तरीके का मैंने यहाँ पर जैकिट पाउचों मैंने पहले ही बनाया हुआ है इसकी वीडियो पहले से चैनल पर अप्लोड़िट है मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूँगी आप वहां से इस राम से बना सकते हैं और इसको देख पर मिलते हैं किसी वीडियो में तब टेके लिए राधे राधे हरे किसना